इस वीडियो में हम लोग जानेंगे स्केलेटल सिस्टम के बारे में सबसे पहली चीज इसकेलेटल सिस्टम कहते किसे हैं इसकेलेटल सिस्टम हमारी बाडी में जितनी भी बॉंस होती हैं उनके द्वारब बनाएगे स्ट्रक्टर को ही इसकेलेटल सिस्टम कहते हैं Bones in Body In children more than 300 bones present In adult 206 bones are present बेबी जब born होता है तो उसके पास 300 bones होती है पर जब वा बढ़ा हो जाता है तो उसके पास 206 bones हो जाती है अब हम बात करेंगे कि हमारी body में जो skeletal system है उसका काम क्या होता है पहला काम support It provides structural support to the entire body हमारा skeletal system हमारी पूरी body का structural support देता है दूसरा protection It protects the delicate internal organ like heart and brain जो हमारा skeletal system है वो हमारी body में कुछ soft part होते हैं जिनकी हिफाज़त करता है हमारा skeletal system जैसे कि हमारा heart है हमारा brain है इन सबकी protection skeletal system ही करता है तीसरा movement It helps in movement of different part of body skeletal system हमारी body को move करने में भी help करता है हमको चलने उठने बैठने हर एक movement में skeletal system ही मदद करता है अरी skeletal system हमारी body में ऐजा इस्टोरेज भी काम करती है वो हमारी body में calcium और phosphorus को store करती है ये skeletal system का part first था आगे के part बहुत ही जल्दी upload कर दिये जाएंगे आप हमारे चैनल को subscribe कर ले और आगे की वीडियो की एक playlist बनके हमारे चैनल पे और description box में उसके link दे दी जाएगी थैंक यू